Hello learners and welcome back to your own channel LIY English, learn it yourself. तो ये थर्ड पार्ट और लास्ट वीडियो है क्लास इलेवेंथ इंग्लिश के unit number 4.1 history of English drama का। इस यूनिट पर मैंने ऑलरेडी दो वीडियोस अपने चैनल पे अपलोड कर दिए हैं, जिसमें हमने history of drama in English literature and the elements of drama के बारे में डिटेल में पढ़ा। दोनों ही पार्ट्स के लिए अलग-अलग वीडियोस हैं हिंदी और इंग्लिश एक्सप्लेनेशन के साथ। आप जिस भी लैंग्वेज को प्रीफर करते हैं उसमें आप इस यूनिट को पढ़ सकते हैं। और अगर आपने पहले के parts part one, part two, four point one के नहीं पढ़े हैं, नहीं देखे हैं, तो आई रिक्वेस्ट के please stop here before you proceed with this one और पिछले जो पार्ट्स है पार्ट वन और पार्ट टू को आप देख लीजिए, so that it will be easier for you to continue with this part. Third part को भी मैंने ऑलरेडी इंग्लिश एक्सप्लेनेशन के साथ अपलोड कर दिया है। इस वीडियो में एक्सप्लेनेशन हिंदी में होगा। तो आइए बिना देर किए स्टार्ट करते हैं हमारे वीडियो को। सबसे पहले मैं आपको ब्रीफली बता दूं कि इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं। हम सबसे पहले पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ ड्रामा के बारे में और उसके बाद पढ़ेंगे One Act Play के बारे में इन डिटेल जो आपकी टेक्स्ट बुक में दिया गया है। सो पार्ट वन और पार्ट टू से हमने क्लियरली समझ लिया है ड्रामा के कॉन्सेप्ट को, उसके मीनिंग को, कि ड्रामा लिटरेचर का एक ऐसा स्पेसिफिक फॉर्म है जिसमें स्टोरी परफॉर्म करके प्रेजेंट की जाती है स्टेज पे, जिसमें एक्टर्स स्क्रिप्ट में दिए गए डायलॉग्स डिलीवर करते हैं और इस तरह एक्ट करते हैं जिस तरह से उन्हें पहले बताया गया है प्ले राइट यानी डायरेक्टर के द्वारा। ड्रामा की तीन मेजर कैटेगरीज है, tragedy, comedy and tragic comedy. इस वीडियो में हम इन सबको डिटेल में पढ़ेंगे। आइए सबसे पहले देखते हैं ट्रेजेडी को। काफ़ी जाना पहचाना सा शब्द है ट्रेजेडी। ट्रेजेडी को हम अक्सर दुख के साथ एसोसिएट करते हैं, जोड़ते हैं। तो ऐसी सारी कहानियाँ जो कि जिनके जो थीम्स हैं डेथ, पेन, सफरिंग, लॉस, इन सारी चीज़ों के अराउंड घूमते हैं, रिवॉल्व करते हैं, ऐसी सारी कहानियाँ आती हैं ट्रेजेडी की शैली में। इस तरह के ड्रामे दर्शकों के दिलों में feeling of fear, pain, pity यानी डर, दर्द और दुख भर देते हैं और ऐसी कहानियों का अंत ज़्यादातर दुखद होता है। तो ऐसी सारी कहानियाँ होती है ट्रेजेडी। नेक्स्ट कैटेगरी है कॉमेडी की, जो हम सब बहुत पसंद करते हैं और इन्जॉय करते हैं। कॉमेडी ज़्यादातर ह्यूमरस और फ़नी प्लेस को कहा जाता है। कॉमेडी उस टाइप का ड्रामा है जिसमें एम होता है, मकसद होता है लोगों को हंसाना और इन्जॉय कराना। हम चाहे अपनी असल ज़िंदगी में कितना ही अपसेट हो, बहुत सारी प्रॉब्लम्स से जूझ रहे हो, स्ट्रगल कर रहे हो, लेकिन हम ऐसे ड्रामाज देखते हैं, कॉमेडी ड्रामाज अगर देखते हैं तो उससे हमारा मूड ठीक हो जाता है।
हम बेहतर फील करते हैं। तो ऐसी सारी कहानियाँ आती हैं कॉमेडी की शैली में। ऐसी कहानियों का अंत ज़्यादातर सुखमय होता है, हैप्पी एंडिंग। कॉमेडी की शैली अपने आप में बहुत बड़ी है, इसलिए ये आगे सब कैटेगरीज में डिवाइडेड है, जो कि है romantic comedy, sentimental comedy, classical comedy, comedy of humour and comedy of manners. Romantic comedy में ज़्यादातर कहानियों के थीम लव के अराउंड घूमते हैं। इस टाइप की कॉमेडी अक्सर शेक्सपियर के ड्रामों में देखने को मिलती थी। इनफैक्ट शेक्सपियर का एक बहुत ही फेमस रोमांटिक ड्रामा जो था, रोमांटिक कॉमेडी जो था मिड समर नाइट ड्रीम, आपकी टेक्स्ट बुक में दिया गया है। इस यूनिट में आगे चलकर आप उसको पढ़ेंगे। रोमांटिक कॉमेडीज़ में जनरली स्टोरी जो है दो लवर्स, दो प्रेमियों के इर्द गिर्द घूमती है, जो कि बिल्कुल परफेक्ट है एक दूसरे के लिए, एक दूसरे के लिए ही बने हैं आप कह सकते हैं। लेकिन फिर भी स्टोरी में कुछ कॉन्फ्लिक्ट है, कुछ प्रॉब्लम है जिसकी वजह से वो एक दूसरे से अलग है, but in the end they are finally united. Next category आती है सेंटिमेंटल कॉमेडी की। ये एक बहुत ही पॉपुलर जॉनरा था सेवनटीन्थ और एटीन्थ सेंचुरी के दरमियान। इस टाइप की कॉमेडी अक्सर मिडिल क्लास कैरेक्टर्स के ऊपर निर्भर होती थी, जिसमें इन कैरेक्टर्स के रोज़मर्रा की प्रॉब्लम्स और स्ट्रगल्स को दर्शाया जाता था और ये बताया जाता कि कैसे ये कैरेक्टर्स अपने स्ट्रगल से उभर कर आते हैं। इस तरह की कॉमेडीज़ लोगों को हंसाने से ज़्यादा उन्हें इमोशनल और सेंटिमेंटल कर देती थी, इसीलिए इसको सेंटिमेंटल कॉमेडी कहा जाता है। फिर आती है क्लासिकल कॉमेडी, यानी comedy in its purest form. ये उस तरह की कॉमेडी या ड्रामा होते हैं जिसमें राइटर्स एंशिएंट ग्रीक और रोमन राइटर्स के क्लासिकल रूल्स को बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट रूल ये है, क्लासिकल रूल ये है कि कॉमेडी में कोई और शैली, कोई और कैटेगरी के एलिमेंट्स की मिलावट नहीं होना चाहिए। It means comedy which is meant only to make people laugh. ये इंसानी ज़िंदगी के उस सेगमेंट को ही फोकस करती है, उस पर ही फोकस करती है जो कि हैप्पी है और फनी है। Then we have comedy of humour, जिसे इंट्रोड्यूस किया था बेन जॉनसन ने ड्रामा की शैली में। कॉमेडी ऑफ ह्यूमर एक ऐसी तरह की कॉमेडी होती है जिसमें फोकस होता है कोई एक कैरेक्टर की ओवर पावरिंग क्वालिटी और ओवर राइडिंग ट्रेट्स के ऊपर, जो कि उसकी पूरी पर्सनालिटी पे हावी है और एक तरह से कॉमेडी क्रिएट करती है। फिर आखिर में आती है कॉमेडी ऑफ मैनर्स। ये उस तरह की कॉमेडी है जो कि रेस्टोरेशन के टाइम पे, रेस्टोरेशन पीरियड के टाइम पे थी, जो कि रियलिस्टिक और सटायरिकल है, जिसे हम व्यंग के तौर पे जानते हैं। ये हमारी सोसाइटी के, हमारे समाज के सोफिस्टिकेटेड और आर्टिफिशियल तरीक़ों के ऊपर व्यंग करती है, उस पर कमेंट करती है। बेसिकली यहाँ पे स्टोरी का मकसद होता है कि जो हमारे आसपास, हमारे समाज में जो भी नेगेटिव चीज़ें हैं, उन नेगेटिव चीज़ों को, उन बुराइयों को हंसा कर या हंसने के तौर पर प्रेजेंट करना, ताकि किसी को बुरा भी ना लगे।
तो ये थी सब कैटेगरीज कॉमेडी जॉनरा की। फिर आता है third type of drama which is tragic comedy. नाम से ही हम गेस कर सकते हैं कि ये एक ऐसे टाइप का ड्रामा है जिसमें दोनों शैलियों, दोनों टाइप के ड्रामा यानी कि ट्रेजेडी और कॉमेडी के एलिमेंट्स मिले हुए होते हैं, कंबाइंड होते हैं। ये ऐसी कहानियाँ हो सकती हैं जो कि है तो दुखद लेकिन ये ख़त्म सुखद नोट पे होती है, यानी हैप्पी एंडिंग। ऐसे ड्रामे जिनकी स्टोरी काफ़ी सीरियस है, काफ़ी दुख देने वाली है, लेकिन इसे बहुत ह्यूमरस वे में, फ़नी वे में बताया जा रहा है, प्रेजेंट किया जा रहा है। तो ट्रैजिक कॉमेडी ऐसे टाइप का ड्रामा है जिसमें ट्रेजेडी और कॉमेडी दोनों ही कंबाइंड होती है। तो ये सब थी कैटेगरीज और टाइप्स ऑफ ड्रामा, ये सब हमने डिटेल में पढ़ लिया है। अब टाइप्स ऑफ ड्रामा के अलावा एक ख़ास फोकस दिया गया है One Act Play के ऊपर आपकी टेक्स्ट बुक में। In fact one act play का एक बेस्ट एग्जाम्पल आपकी टेक्स्ट बुक में दिया गया है 4.2 के रूप में। तो आइए पढ़ते हैं ये One Act Play है क्या। जब हम One Act Play कहते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि ये पूरे फुल प्ले का शॉर्ट वर्जन है। One Act Play भी एक कंप्लीट स्टोरी होता है जिसमें प्रॉपर बिगिनिंग, मिडिल और एंड पार्ट होता है, बट इसे कुछ लिमिटेड टाइम में स्टेज पे परफॉर्म किया जाता है। यहाँ पे ज़्यादातर जो कहानी होती है One Act Play की वो एक सिंगल इंटरेस्टिंग एपिसोड के अराउंड ही रिवॉल्व करती है। यहाँ पे जो एक्शन है वो भी लिमिटेड होता है एक सिंगल इंटरेस्टिंग एपिसोड को लेकर, बट ये कंप्लीट स्टोरी होती है। आइए इसे डिटेल में समझते हैं, learning its features. So one act play ज़रूरी नहीं है कि एक वन सीन हो, इट कैन बी वन और it can be more than one scene. ये कंसाइज होती है, जो फुल फ्लेज जो प्ले होता है, ड्रामा होता है, उसका कंपैरिजन में ये बहुत कंसाइज यानी स्मॉल होती है। इसमें ज़्यादातर थीम एक ही होता है जो कि डोमिनेंट होता है। हमने पहले पढ़ा है फर्स्ट वीडियो में कि ज़रूरी नहीं है कि ड्रामा में एक ही थीम हो, एक ड्रामा में कई सारे सब थीम भी हो सकते हैं, लेकिन One Act Play में जो कि काफ़ी शॉर्ट होता है उसमें जनरली एक ही सिंगल डोमिनेंट थीम होता है। ज़्यादातर One Act Play जो हमारी एवरीडे की प्रॉब्लम्स है उसके अराउंड ही रिवॉल्व करता है। स्टोरी के लिए जो सूटेबल है वैसा मूड और एटमॉस्फेयर वो क्रिएट कर देता है स्टेज के ऊपर। It has unity of time, place and action, और इसके जो कैरेक्टर्स हैं वो बहुत लिमिटेड होते हैं। इसमें प्लॉट बहुत ही सिंपल और शॉर्ट होता है। One Act Plays जनरली आपके सामने एक सवाल, एक क्वेश्चन, एक प्रॉब्लम प्रेजेंट करते हैं जिसका आंस जिसके आंसर के लिए जो व्यूअर्स है बहुत ईगरली वेट करते हैं।
ये प्रॉपर स्टोरी होती है, इसका बिगिनिंग, मिडल और एंड होता है। अगर हम स्टेजेस की तरफ देखें तो ये जो One Act Plays है इन स्टेजेस में परफॉर्म होता है। सबसे पहले होता है एक्सपोजिशन। एक्सपोजिशन यानी कि इंट्रोडक्शन, शुरू का एक ऐसा सीन जिसमें हमको बेसिकली इंट्रोड्यूस किया जाता है कहानी के थीम से और कैरेक्टर्स से। फिर आता है कॉन्फ्लिक्ट, जहाँ पे स्टोरी धीरे धीरे डेवलप होना शुरू होती है और स्टोरी का जो मेन कॉन्फ्लिक्ट है, जो प्रॉब्लम है, स्ट्रगल है, वो हमारे सामने उभर कर आता है, जो कि पूरी कहानी का बैकबोन है। फिर आता है क्लाइमैक्स, जो कि टर्निंग पॉइंट होता है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है स्टोरी का। फिर ये एंड होता है डेनूमॉन पे, जो कि फाइनल पार्ट होता है किसी भी कहानी का, जिसमें जो भी प्रॉब्लम प्रेजेंट की गई थी कॉन्फ्लिक्ट में, क्लाइमैक्स में, उसको रिजॉल्व किया जाता है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है और सारे सवालों के जवाब मिल जाते हैं। सो, इस तरह से One Act Play स्टेज पर परफॉर्म किया जाता है। इसे आप बहुत अच्छे से क्लियरली समझ जाएंगे अगर आप 4.2 the rising of the moon पढ़ेंगे बाय लेडी ग्रेगरी। ये बिल्कुल बेस्ट एग्जाम्पल है One Act Play का। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। यहाँ पे हमने 4.1 को फाइनली कंप्लीट कर लिया है। So if you like this video and if you like learning with me, then give this video a thumbs up, share among your friends and subscribe to the channel. Thank you very much.